सीरिया में इरान से जोड़े ठिकानों पर अमेरिका का हवाई हमला हमले के पर एक साथ दो दो ठिकाने खात में मिलके इस्रेल हमास युद्ध के बीच अमेरिका के इसंबले से इरान और अमेरिका में ठन गई है युद्ध का नया मोर्चा खुल किया है दक्शन चीन सागर में चीन का लड़ा को विमान अचानक अमेरिका के विशाल बॉमर के सामने आ गया दोनों के बीच का फासला सिर्फ दस फीट रह गया था फिर क्या हुआ? क्या अमेरिका के बॉमर से बिढ़ गया चीन का लड़ाको विमा या दुम दबा कर भाग खड़ा हुआ? इसे आगे तफसील से बताएंगे और इस भिणनत का पूरा वीडियो भी दिखाएंगे अभी बस इतना जान लीजे कि ऐसा कर चीन ने एक बर फिर ये साबित कर दिया है कि वो अमेरिका से लड़ने को तयार बैठा है सवाल है क्या अगर अमेरिका इसरैल के साथ जंग में पूदा तो चीन भी युद में अमेरिका के खिलाब कूद पड़ेगा? क्योंकि चीन की सेना गदावा है कि बस एक ओरडर आएगा और चीन के लड़ाखों विमान ऐसे ही अमेरिका के विमानों से टक्राने निकल पड़ेगे हमास का एक प्रतिनी धिमंडल गुरुआर को इरान के विदेश मंत्री के साथ रूस पहुचा हमास का प्रतिनी धिमंडल ऐसे समय में मौसको का दोरा कर रहा है जब एजरायल घाजा पट्टी में हमास के ठेकानों को तबाह करने में लगा है हमास के तरफ से रूस में होई इस मीटिंग की तस्वीरें जारी की गई है आगे पड़े इस से पहले इस तस्वीर में देख रहे हैं लोगों को जान ली ची बाएं से पहले हैं बस सेन नईम नईम हमास के इंटरनाशनल रिलेशन हेड है दूसरे हैं मिखाइल बोगदानाओ मिखाइल बोगदानू ये रूस के उप विदेश मंत्री है मिडल इस्ट में पुतिन के विशेश दूत है तीसरे शक्स का नाम है मौसा अबुमर्जॉब ये हमास पूलित ब्योरों के वरिश्ट सरस्से है दावा किया जा रहा है कि इस मीटिंग को बहुत ही गंभीरता से लेने की जरूरत है क्योंकि ये नया कट बंधन अमेरिका के खिलाफ युद का ब्लूप्रिंट तयार कर सकता है रूस, इरान और हमास अगर एक साथ मिलकर अमेरिका के छिकानों पर हम्डा करते हैं तो अमेरिका के पलटवार से विश्व युद शुरू हो सकता है क्योंकि Middle East में मौझूद अपने ठिकानों पर हो रहे हमलों का बदला अमेरिका कैसे लेता है? इसकी एक जला, अमेरिका के इन हवाई हमलों में मिलती है अमेरिका का पहला हवाई हमला अमेरिका का दूसरा हवाई हमला अमेरिका का दीसरा हवाई हमला अमेरिका ने ऐसे लिया है अपने सैनिकों पर हमले का बतला अमेरिकी लड़ाकों विवानों ने सीरिया में इरान समर्थे दो मिलीशिया ठिकानों पर बंबारी कर युद्ध का एक नया मोर्चा खोल दिया है इस्राइल हमास युद्ध के शुरू होने के बाद एक बार अमेरिका और इरान आमने सामने है इसी महीने खाड़ी देशों में मौझूद अमेरिकी जिकानों पर हमले हुए इन हमलों में अमेरिका के 24 सैनिक जख्मी हो गए एक की जान चली गए इसके बाद अमेरिका ने ऐसा पलटवार शुरू किया है जिसमें दुनिया को विश्व युद्ध के संकेत दिखाई दे रहे हैं सीरिया और इराक में मौझूद इरान समर्थित मिलीशिया पर हमला करके अमेरिका ने इरान को बहुती बड़ा संदेश दिया है अमेरिकी रक्षा सचे लॉइड ओस्टिन ने कहा है संयुक्त राज्य अमेरिका संघर्ष नहीं जाता है और आगे की शत्रुता में शामिल होने का उसका कोई इरादा नहीं है लेकिन अमेरिका की सेना के खिलाफ ये इरानी समर्थित हमले और स्पी कार रहे हैं और इन्हें रोका जाना चाहिए इरान अपना हाथ छिपाना चाहता है और हमारी सेनाओं के खिलाफ इन हमले में अपनी बूनिका से इंकार करना चाहता है हम उन्हें ऐसा नहीं करने देंगे अगर अमेरिकी सेना के खिलाफ हमले जारी रहे तो हम अपने लोगों की जुरक्षा के लिए और ज़रूरी कदम उठाने में संकोच नहीं करेंगे वरिश्र अमेरिकी सेनने अधिकारियों के मताबिक अमेरिका की लड़ाको विमानों ने उन्हीं चिकानों पर वारूत बरसाएं हैं, जिनका इस्तिमाल हाल में अमेरिकी चिकानों पर हमला करने के लिए किया गया। अमेरिका की तरब से ये हवाई हमला इराक की सीमा पर सीरिया के शहर अबु कमाल के पास किया गया। अमेरिका का दावा है कि यहां इरान के रिवोलूशन वी गार्ड कॉप्स ने अपने हत्यारों और गोला बारूत का डीपो बना रखा है। इसके काफी नजदीक अमेरिका का एक एहम ठिकाना भी मौझूद है जिसे हाल में कई हमलों में निशाना बनाया गया है। इसरेल हमास युद्ध के फैसले के बाद मिडल इस्ट में तैनात अमेरिकी सेना पर हमलों की वारदात बढ़ गई है। अगर अमेरिका मिडल इस्ट में ऐसे ही हवाई हमले पर उतर गया तो पूरा खाड़ी धदक उठेगा। सीरिया में हमले के बाद दक्षनी लेबनन का नंबर आ सकता है। दक्षनी लेबनन के साथ साथ इराक और यमन में भी अमेरिका पलटवार कर सकता है। हाल में अमेरिकी बेस पर कम से कम 12 हमले किये गए। इन हमलों में 21 अमेरिकी नागरे घैल हुए। इराक में अमेरिका के बेस अल असद और सीरिया में अल तनफ गैरिसन में इरान से जोड़े संगठनों ने ये हमला किया था अमेरिका का कहना है कि आज किया गया हमला उसी का जवाब है पेंटागन के मुताबिक एराक और सीरिया में मौजूद अमेरिका के बेस पर दरजुनों हमले किये गए हैं मिसाल के तौर पर 17 अक्टूबर को एराक में अमेरिका के बेस अल असद पर हमला हुआ 17 अक्टूबर को इराक में ही अमेरिका के अल हरीर एयर बेस पर हमला हुआ 18 अक्टूबर को सीरिया में अल तनफ गैरिसन में इरान से जोड़े संगठनों ने हमला किया था 24 अक्टूबर को सीरिया में अल उमर ओयल फील्ड बेस पर हमला हुआ वहीं इराक में एरबिल एरफोर्स पर ड्रोन से हमले की कुशिश की गए इन ही हमलों के जवाब में अब अमेरिका ने अपने लड़ाको विमानों को हमले के लिए उतार दिया है हमले का असर इरान की बॉखलाहट में साफ साफ नज़र आए वहीं तनाओं का दीसरा एपी सेंटर दक्षिंड चीन सागर बना जहां अमेरिका और चीन के लड़ाको विमान भिढ़ते-भिढ़ते बचे अमेरिका खदावा है कि चीन का विमान J-11 अमेरिकी विमान से टकराते-टकराते बचा इस भिडंद के वीडियो को जारी कर अमेरिका ने कड़ी आपत्ती जताई है इस वीडियो में साफ तोर पर देख रहा है कि किस तरह से चीनी विमान पीछे से आकर अमेरिका के B-52 के करीब बहुँच जाता है चीन का लड़ाको जेट B-52 बम वर्शक विमान के 10 वीड से भी जादा करीब आगया था चीन के लड़ाको पाइलट के ऐसी हरकतों की वज़ा से दोनों ही जहाज के आपस में ठकराने के आशंका बढ़ गई थी इस करीबी मुर्बेड को पेंटागन ने आक्रामक करा दिया है एक तरफ चीन से अमेरिका के भिडन दूसरी और अमेरिका का सीरिया में इरान समर्थिक बेस्ट पर हमला साथ ही साथ हमास के प्रतिनिधी मंडल का रूस पहुँचना और इस्रेल हमास के बीच युद का और बारूदी होना संकीत साफ है अमेरिका के खिलाब रूश, चीन और इरान की गेरे बंदी और बढ़ती जा रही है जिसका असर एजरेल हमास योद में साफ साफ देख रहा है